आपका मूट कैसा है आज कैसा है पाई और मैंनों यह जो लड़ाई चल रही है चुनाओ दोहजार चौबिस यह लड़ाई दो विचारदाराओं के बीच में तो है मगर पहली बार किसी राजनेतिक दल ने देश को बताया है कि अगर वो चुनाओ जीतेंगे तो वो इस सम्विदान को Constitution को खतम कर देंगे नश्ट कर देंगे यह जो सम्विदान है इसी में हिंदुस्तान के गरीब लोगों को पिछड़ों को गलेतों को आदिवासियों को Minorities को किसानों को मजदूरों को जो भी दिया है इसने दिया है और आज BJP के बड़े बड़े नेता कहते हैं अगर वो चुनाओ जीतेंगे तो इस किताब को वो फाड़ के फेक देंगे भाईयों और बेनों मैं BJP के हर कार्यकरता से कहना चाता हूँ हर नेता से कहना चाता हूँ BJP छोड़ो नरेंद्र मोधी छोड़ो दुनिया की कोई भी शक्ती इस किताब को नहीं चूँ सकती है इसको अगर आपने फारने की कोशिश की तो फिर देखना बेश आपके साथ कॉंग्रेस पार्टी आपके साथ क्या करती है भाईयों और बेनों BJP के बड़े बड़े नेताओं ने बयान दिया कि अगर हम जीतेंगे हम रेजर्वेशन को खतम कर देंगे जो अम्बेटकर जी ने गांधी जी ने जवालाल नहरू जी ने कलेतों को आदिवासियों को पिछडों को रेजर्वेशन का ओजार दिया था हत्यार दिया था उस हत्यार को उस ओजार को भी ये च्छीनना चाहते हैं पूरे पबलिक सेक्टर को इन्होंने पूंजी पतियों को बेच दिया सारा का सारा काम इन्होंने बाइस अरब पतियों के लिए किया भाई और बहनों सोला लाख करोर रुपए इन्होंने बाइस लोगों का करजा माफ किया है सोला लाख करोर रुपए मतलब अगर आप चौबिस साल का मनरेगा का पैसा चौबिस साल का मनरेगा का पैसा इन्होंने बाइस लोगों को दिया है आप सोचिए जन्ता को कुछ नहीं दिया किसान का करजा माफ नहीं किया स्टूडन्स का लोन माफ नहीं किया छोटे विया पारियों को लोन दिया ही नहीं माफ करना छोड़ो और सबसे अमीर लोगों का 16 लाख करोड रुप्या मतलब 24 साल का मंद्रेगा का पैसा इन्होंने माफ कर दिया भाईयों और बेनो आपको कोने में बैठा दिया है आप पर इतना बोज है हिंदुस्ताइन के गरीब जनता के कंदों पर किसानों के कंदों पर जहां भी आप जाते हो घर से बाहर निकालते हो निकलते हो बोज उठा के चलते हो हस्पताल जाते हो बोज उठा के जाते हो बच्चों उस्कूल बेजते हो मुश्किल होती है क्यूं क्यूंकि सरकार आपकी रक्षा नहीं करती 22-25 लोगों के लिए काम करती है मुझे मालूम नहीं कि ये बात आपको मालूम या नहीं हिंदुस्तान में 50% तक्रीबन 50% पिछड़े वर के लोग है 15% गलित वर के लोग है 8% आदिवासी 15% माइनॉरिटी 5% गरीब जेनरल कास्ट 90% से जादा ये लोग है मगर देश में इनकी कहीं भी भागीदारी नहीं है आपने देखा होगा पीवी पे मीडिया आपको अंबानी की शादी दिखा देती है मोदी का चौपिस घंटा विडियो लिखाएंगे मगर किसान मजदूर पेरोजगार युवा उनकी आवाज आपको मीडिया पे कभी नहीं सुनाई देगी किसान मर जाएं मर जाएं किसान आतम हत्या कर लें जहर पी लें मीडिया वाले कभी नहीं दिखाएंगे कभी नहीं दिखाएंगे भाईयों और बेहनों मीडिया में आपका कोई है ही नहीं मीडिया में कोई पिछडे वर्ग कभी यक्ती नहीं है इनकी मालेकों की लिस्ट निकालिये इनकी सीनियर मैनेजमेंट की लिस्ट निकालिये आपको एक दलित एक आदिवासी, एक पिछले वर्ग कव्यक्ति नहीं मिल सकता एक माइनॉरिटी नहीं मिलेगा दो-तीन परसेंट लोगों ने मीडिया भाठेका ले रखा है चंता की अवाज कभी नहीं उठाते क्योंकि यह आपके नहीं है यह नरेंद्र मोदी और अदानी के हैं और उनका काम यह करते हैं इसलिए 24 घंटा या उनकी शादिया देखेंगी या फिर नरेंद्र मोदी का चैरा देखेगा मीडिया में भागीदारी नहीं है हिंदुस्तान के सारी की सारी बड़ी कंपनियों की लिस्ट निकालो मालिकों की लिस्ट निकालो टाटा, बिरला, अदानी, अंबानी इनकी लिस्ट निकालो इनकी सीनियर मैनेजमेंट की लिस्ट निकालो आपको एक पिछड़े पर कव्यक्ति नहीं मिलेगा एक दलित नहीं मिलेगा एक आदिवासी नहीं मिलेगा एक माइनोरिटी का नहीं मिलेगा और एक गरीब जेनरल कास्ट कव्यक्ति नहीं मिलेगा जैसे मीडिया में 2-3% लोगों ने ठेका ले रखा है वैसे कॉर्परेट इंडिया भी 2-3-5-10% लोगों का है आपकी जमीन ले जाते हैं GST में आप पैसा देते हो इनके बैंक लोन माफ हो जाते है इनको जमीन मिल जाती है जल मिल जाता है जंगल मिल जाता है और आप देखते ही रह जाते हो चलिए मीडिया को छोड़िए कॉर्परेट इंडिया को छोड़िए सरकार की बात करता हूँ दिल्ली की सरकार को 90 लोग चलाते हैं 90 IAS अपसर है 90 अपसरों में से तीन अपसर पिछड़े वर्के हैं एक अपसर आदिवासी है 90 में से तीन दलित है और अगर आप इन सब को जोड़ लो हिंदुस्तान के बजट में से अगर 100 रुपे खर्च होते हैं तो ये 90 परसेंट वाले अपसर 6 रुपे 10 पैसे का निन्ने लेते हैं भाई और बेहनों आप कहीं के नहीं हो कहीं के नहीं हो तेश में पिछड़ों को दलितों को आदिवासीों को गरीब जेनरल कास्ट को माइनॉरिटी को कोई भागीदारी नहीं है आप सिरफ अपने जेब से जी एस टी का पैसा देते हो उसके बाद आपका पैसा ये लोग इस्तिमाल करते हैं दो तीन परसेंट लोग इस्तिमाल करते हैं ये बदलना है भाई और बेहनों पहला कदम करांती कारी कदम हमारे मैनिफेस्टों में हमने लिग दिया जाती जनगरना जिससे हिंदुस्तान के पिछड़ों को गलितों को आदिवासियों को गरीब जनरल कास के लोगों को पता लग जाएगा उनकी आबादी कितनी है और उनकी हिस्सेदारी देश में कितनी है पता लग जाएगा कि मीडिया में पिछले पर के कितने लोग हैं गलित कितने हैं आदिवासी कितने गरीब जेनरल कास के कितने बड़ी-बड़ी कंपनियों में कितने हैं सरकारों में कितने हैं पबलिक सेक्टर में कितने हैं सारा का सरपता लग जाएगा दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा और उसके बाद करांतिक कारी राजनेती चंता की राजनेत शुरू हो जाएगे पाई और बेहनों जाती जंगरना के बाड़े में मीडिया में कभी नहीं बोलेंगे क्योंकि ये गरीबों का हत्यार है ये पिछलों का दलेतों का आदिवासियों का हत्यार है ये राजनेती को बदलने का हत्यार है इसलिए अदानी की मीडिया में मोधी की मीडिया में ये आपको कभी नहीं दिखाएंगे ये एचाती जन्गर्ना अब मज़े की बात सुनिए और जब मैं ये बोलूँगा आप देखना इस भीड में कैसे ताली बजेगी कितनी खुशी होगी जन्ता को हमें करांतिकारी काम करने जा रहे है जो काम दुनिया की किसी सरकार ने आज तक नहीं किया है मतलब हिंदुस्तान के गरीब लोग सपना भी नहीं देख सकते कि कॉंग्रेस पार्टी ऐसा काम करने जा रही बाई और बेनो नरेंद्र मोदी जी ने 22 लोगों को लाकों करोर रुपे दिये उन्होंने 22,25 अरब पती बनाए अब हमने निन्ने ले लिया है हम करोणों लाक पती बनाने जा रहे हैं ये देखो आपने ताली बजाई दबा के ताली बजाई आज शाम को आप मीडिया देखना ना ये भाशन दिखेगा ना ये ताली सुनाई देगी मीडिया आपका नहीं है भाईयों बहनों अधानी का है हमें कोई फर्ट नहीं पड़ता अमीरों को फाइदा होता है अधानी को एरपोर्ट मिलता है अधानी को सड़क मिलती है अधानी को डेफेंस के कॉंट्राइक मिलते हैं किसानों का करज़ा माफ होता है मन रेगा लागू होता है यह कहते हैं देखो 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 गरीब को बिगाड रहे हैं तो हम लाख पती बनाएंगे और एक नहीं धस नहीं करोड़ लाख पती बनाएंगे बाई और बेनो चार जून दो हजार चौबिस इंडिया गड़बंदन की सरकार बनेगी उसके एकदम बाद द्रामा होगा देखना उसके एकदम बाद हिंदुस्तान के सारे के सारे गरीब लोगों की एक लिस्ट बनेगी उसमें आदिवासी होंगे तलित होंगे पिछडे वर्ट्य होंगे माइनोरिटी गरीब जनरल कास के लोग किसान मजदूर इन लोगों की लिस्ट बनेगी करोनों लोगों की लिस्ट होगी ये वोही लोग हैं जिनको नरेंद्र मोदी ने पेरोजगार बनाया गरीबी रेखा के नीचे डाला इनकी लिस्ट बनेगी और हर परिवार में से हर गरीब परिवार में से एक महिला का नाम चुना जाएगा अभी घर जाओ वाई अभी तो मैंने बात बोली नहीं आप पहले ही तालिब जा रहे हो अब मैंने ये बोला नहीं महिला को क्या दिया जाएगा अब सुनो महिला की लिस्ट बनेगी करोड़ों महिलाओं की लिस्ट बनेगी मैदब आपका नाम क्या है नाम क्या आपका हाँ जो पीली हाँ आपका नाम क्या है हाँ सुश्मिता साहू जी जैसी करोड़ों महिलाओं का नाम लिस्ट में होगा और पिर सुश्मिता साहू जी होगा क्या मैं आपको बताता हूँ चार जुलाई को पहली तारीक शुश्मिता साउज ऐसी औरिस्सा में यूपी में टमिलनाडू में हिंदुस्तान के हर प्रदेश में करोनों महिलाएं जगेंगी और अपने बैंक अकाउंट को चेक तरेंगी धूमधाम से उठेंगी और चेक करेंगी बैंक अकाउंट और चार जुलाई को एक महिने की किष्ट 8500 रुपे उसके बैंक अकाउंट में मिलेगा चार जुलाई 8500 रुपे चार अगस्त 8500 रुपे चार सतंबर 8500 रुपे चार अक्टुबर 8500 नवंबर 8500 डिसंबर 8500 भाई और मेनो एक साल में 20 अजार नई 40 नई 50 नई 70 असी नई 90 नई एक साल का 1 लाख रुपे साहू जी की बैंक अकाउंट में जाएगा यह बजी ना काली एक लाख रुपे हिंदुस्तान के सबसे गरीब महिलाओं के बैंक अकाउंट के अंदर हर महीने ठका ठक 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 इसको कहते हैं विकास करोरो महिलाओं को एक साल के अंदर लाख पनी बना देंगे मज़ा आया अब आप सोचिए करोरो रुपे सीदे गरीब होगे जेब में जाएंगे अब आप क्या करोगे जैसे ही वो पैसा आपके जेब में जाएगा आप शर्ट करीदोगे पैंट करीदोगे स्कूटर करीदोगे मोटर साइकल करीदोगे मॉबाइल फोन करीदोगे सारे के सारी चीज़ें करीदोगे कहां करीदोगे यहां करीदोगे अपने गाउं में करीदोगे शेहरों में करीदोगे और इसा में करीदोगे हिंदुस्तान की सारी की सारी फैक्ट्रियां जो आज बंद पड़ी है लोट बंदी के कारण गलत GST के कारण वो सारी की सारी फैक्ट्रियां चालू हो जाएंगी और जैसे ही वो फैक्ट्रियां चालू होंगी उन्ही परिवारों के बेटों बच्चियों को फैक्ट्रियों में रोजगार मिलेगा जैसे engine start होता है घारी का वैसे ही हम हिंदुस्तान का आर्थिक engine start कर रहे है जंप start कर रहे है engine में petrol डाल रहे है engine कौन हो आप लोग हो petrol क्या है एक लाग रुपया आदके bank account में नरेंद्र मोडी जी ने 16 लाग करोर रुपया 22 लोगों को दिया उन्होंने उस पैसे को हिंदुस्तान में कर्चनी किया उन्होंने दुबाई में, अमरीका में, जापान में, इंगलेंड में घर करी दिए बड़ी बड़ी गारिया करी दी, वो पैसा हिंदुस्तान में नहीं आया ये पैसा जो हम आपके बैंक अकाउंट में डाल रहे हैं ये हिंदुस्तान के सड़कों पर, हिंदुस्तान के गाउं में, हिंदुस्तान के शेहरों में जाएगा और आर्थिक इंजिन को स्टार्ट करेगा किसानों को जैसे हमने पहले कर्जा माफ किया था वैसे ही हिंदुस्तान के किसानों काम करजा माफ करने जा रहे है और पहले बार एतिहासिक काम होगा किसानों के लिए गैरंटी कानूनी मिनमम सपोर्ट प्राइस गन्ने के लिए दान के लिए गेहू के लिए सब्जियों के लिए कम से कम दाम सरकार कानून के साथ आपको गैरंटी करवाएगे मोदी जी ने तीन काले कानून बनाए जो आपका था वो छीना अब हम आपको करजा माफ करके देंगे कैरंटीड मिनमम सपोर्ट प्राइस देंगे और जो आपका बीमा का पैसा है उसके लिए आपको छे महीने एक साल नहीं रुकना पड़ेगा आपको वो पैसा तीस दिन के अंदर आपके बैंक अकाउंट में मिल जाएगा और इसा में बहुत सारे परिवार मंद्रेगा का काम करते हैं बहुत महिलाएं आशा और आंगनवारी का काम करते हैं उन परिवारों को मैं कहना चाहता हूँ आज नरेंद्र मोदी जी आपको मन्रेगा में 250 रुपए देते है 4 जून को इंडिया गडबंदन की सरकार आपको 400 रुपए देने जा रही है और आशा और अंगनवारी महिलाओं को कहना चाहता हूँ उन परिवारों को कहना चाहता हूँ जितना भी पैसा आपको आज मिल रहा है उतना उससे दुगना पैसा आपके बैंक अकाउंट में 4 जून के बाद कॉंग्रिस पार्टी डालने जा रही है मैंने रोजगार की बात कही फैक्टरियों की बात कही मगर युवाओं की भी बात करना चाहता हूँ 30 लाख सरकारी नौकरियां खाली पड़ी है वो 30 लाख सरकारी नौकरियां हम आपके हवाले कर देंगे और युवाओं के लिए हम एक निया अधिकार ला रहे है पहली नौकरी पक्की पब्लिक सेक्टर में, प्राइवेट सेक्टर में सरकारी आफिसेज में, सरकारी हस्पतालों में सरकारी कॉलेजिज युनिवर्सिटीज में हिंदुस्तान के सारे के सारे ग्रैजुएट्स को बेरोजगार ग्रैजुएट्स को डिपलोमा होल्डर्स को कॉलेज और युनिवर्सिटी के ग्रैजुएट्स को एक साल की नौकरी का हम अधिकार देने जा रहे हैं एक साल की नौकरी मिलेगी पहतरीन ट्रेनिंग मिलेगी और बैंक अकाउंट में हर महीने जैसे गरीब महिलाओं को 8500 रुपे मिल रहा है वैसे ही हिंदुस्तान के बेरोजगार युवाहों को 8500 रुपए महीने का ठका ठक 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 अंदर साल का एक लाक रुपिया हिंदुस्तान के ग्रैजुएट्स बेरोजगार ग्रैजुएट्स के जेव में बैंक अकाउंट में ये हम आपके लिए करने जा रहे हैं भाईयों और बेहनों मगर सबसे बड़ी बात इस चुनाव में इस सम्विधान को अंबेतकर जी की सोच को गांदी जी की सोच को बचाने की बात है भाईयों और बेहनों अगर ये चला गया तो आपकी जमीन चली जाएगी आपके हक चले जाएगे पबलिक सेक्टर चला जाएगा पबलिक सेक्टर पूरा का पुरा प्राइबिटाईज हो जाएगा और हिंदुस्तां को 22 लोग अरबपती लोग चलाएगे इसलिए जंता की सरकार होनी चाहिए सम्विधान की रख्षा कीजिए reservation की रक्षा कीजिए गरीबों की रक्षा कीजिए और Congress Party का समर्तन कीजिए Congress Party को यहां भारी बहुमत से जिताई आप सब को मैं दिल से धन्यवाद करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जै हिंद जै उरिसा जैन्यवाद जैन्यवाद